आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे arastu ka virechan siddhant। तो ये जो virechan siddhant है जो बहुत लोगों को समझ में नहीं आता, इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा कि virechan siddhant असल में है क्या। और इसके बाद आपको कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी वीडियो के अंदर आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो शुरुआत करते हैं हम लोग सबसे पहले इस विरेचन शब्द को समझने से। तो ये जो विरेचन शब्द है ये आया कहाँ से? जाहिर सी बात है अरस्तु जो था एक यूनानी दार्शनिक है, और वो और जो हम virechan siddhant पढ़ रहे हैं ये हिंदी का शब्द है, तो अरस्तु ने ये शब्द नहीं दिया होगा, ये तो नॉर्मल सी बात है। तो अरस्तु ने कौन सा शब्द दिया था? तो अरस्तु ने एक शब्द दिया था, वो शब्द है कथारसिस। तो इस शब्द का जो हिंदी रूपांतरण किया गया है वो है विरेचन। अब दूसरी चीज जो जानने की ये है कि जो विरेचन शब्द दिया गया है ये विरेचन शब्द कहाँ से लिया? तो ये जो विरेचन शब्द है भारतीय चिकित्सा शास्त्र से लिया गया है, इसका संबंध भी क्या है, चिकित्सा शास्त्र से होगा। तो ये शब्द जो है भारतीय चिकित्सा शास्त्र यानी आयुर्वेद से लिया गया है। तो विरेचन का मतलब आखिरकार होता क्या है? तो सबसे पहले इस शब्द का मतलब हम लोग जानेंगे, उसके बाद ये किस तरीके से अरस्तु के virechan siddhant जो हम पढ़ने वाले हैं उससे मैच करेगा। तो जो ये इस प्रकार है कि विरेचन का मतलब होता है, इस शब्द को समझने से पहले आप ये समझिए कि भारतीय चिकित्सा शास्त्र में ये बताया जाता है कि ये तीन प्रकार के विकार पाए जाते हैं, वात, पित्त और कफ। डिटेल में ये जानने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है आपको, आप वहां से एक आर्टिकल पढ़ सकते हैं और ये पूरा अच्छे से समझ सकते हैं कि वात, पित्त, कफ होता क्या है। यहाँ मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। ये तीन चीजें हमारे शरीर में पाई जाती हैं, वात, पित्त, कफ। जब इन ये एक संतुलित मात्रा में हमारे शरीर में क्या है, उपस्थित है। वात यानी वायु, पित्त का मतलब गर्मी से है, एक तरीके से शरीर में जब गर्मी बढ़ जाती है वो, और वात का मतलब मैंने बताया आपको वायु से, और तीसरा जो है वो है कफ। तो जब इन ये जब संतुलित मात्रा में रहते हैं तो हम क्या है, स्वस्थ रहते हैं। जब इनमें से किसी की भी मात्रा ऊपर या नीचे होती है तो जो क्या है, हम अस्वस्थ हो जाते हैं, यानी हम बीमार पड़ जाते हैं। तो बीमार पड़ने का जो मेन कारण है वो यही है। तो इन्हीं में से जब कोई बढ़ता है वात, पित्त, कफ, तो इसी को जब वापसी संतुलन में जो हम लाते हैं तो उसी प्रक्रिया को हम विरेचन कहते हैं। तो इस संतुलन में लाने की जो प्रक्रिया है उसे विरेचन कहते हैं, दोषों को मुक्त करती है।
तो यहीं
से ही ये सिद्धांत लिया गया है अरस्तु के लिए। कैसे? जिस प्रकार से हमारा शरीर जिस प्रकार से हमारा शरीर अस्वस्थ होता है और उसे स्वस्थ करने की एक प्रक्रिया है, ठीक उसी प्रकार से मानव में क्या है, मानव का जो मस्तिष्क है उसके अंदर भी कई प्रकार के दोष आ जाते हैं, यानी मल पैदा हो जाते हैं, जिसका निकालना बहुत ही आवश्यक होता है। तो इसी को निकालने के लिए इस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है जिसे अरस्तु ने विरेचन बताया है। और वो विकार कौन से हैं जो हमारे मस्तिष्क में आ जाते हैं, जिनकी शुद्धि की आवश्यकता पड़ती है, वो है ईर्ष्या, द्वेष, लोभ, मोह, क्रोध। तो ये वाले जो भाव हैं ये क्या है, हमारे मानसिक एक तरीके से विकार है जो हमें मानसिक रूप से अस्वस्थ बनाते हैं। तो इनकी शुद्धि के लिए आवश्यक है। तो इसी प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि जो ये विरेचन है ये भाव शोधन की क्या है, एक प्रक्रिया है। जिस प्रकार से शारीरिक मल निकाल करके हम शोधन करते थे, शरीर का शोधन, तो उसी प्रकार से भावों का शोधन करने की प्रक्रिया को अरस्तु ने विरेचन कहा है। तो ये जो विरेचन का जो एक छोटा सा अर्थ था, इसको और तरीके से ज़्यादा अरस्तु ने क्या है उसे विस्तार दिया उस शब्द को, इसके अंदर नए अर्थ भरे। वो नया अर्थ क्या था कि ये भाव शोधन के लिए भी उपयोग किया जाने लगा। बूचर इस बात को और अच्छे से बताते हैं कि अरस्तु ने जो दुखांत का सिद्धांत दिया है वो इसीलिए दिया है, इन जो हमारे मन के अंदर ये मानसिक विकार आते हैं इन्हीं के स्वस्थ करने के लिए उन्होंने ये दुखांत नाटक की रचना करी थी, जिससे करुणा और भय, ये दो शब्द बूचर इनकी ज़्यादा व्याख्या करते हैं कि करुणा और भय, इनसे हमें क्या है मुक्ति मिलती है। इसके लिए उन्होंने जो प्रक्रिया बताई है वो उनका दुखांत यानी त्रासदी का जो सिद्धांत है, नाटक रचने की जो उन्होंने बताया था, उसी के जरिए ये जो विरेचन प्रक्रिया है वो पूरी होती है। पर लेकिन इस प्रक्रिया के अंदर होता क्या है ये हम लोग आगे जानने वाले हैं। एक एग्जाम्पल से हम लोग समझ लेते हैं कि यूनान में इन्होंने अपने यूनान का एक एग्जाम्पल दिया था। ये ऐसा ही एग्जाम्पल एक भारतीयों के में भी सेट बैठ सकता है कि आपने देखा होगा जब धार्मिक हर्षोन्माद होता है भारत में, जिसे किस तरीके से किसी के ऊपर अगर माता आ जाती है तो उस टाइम पर उस व्यक्ति को कोई शांत करके, शांत जिसे इन the भाव ऐसा समझ लीजिए, तो उस व्यक्ति को ठीक करने के लिए माहौल को शांत नहीं किया जाता, बल्कि और भी ज़्यादा ढोल नगाड़े बजाए जाते हैं। जिस व्यक्ति के अंदर जैसे माता आ जाती है, आपने साउथ में देखा होगा या उत्तर भारत में भी बहुत कम देखा होगा, पर साउथ में शायद आपने देखा हो कहीं ना कहीं तो, कि जब धार्मिक उन्माद इस तरीके का किसी व्यक्ति के अंदर जागता है तो उसको शांत करने के लिए संगीत और तेज तेज बजाए जाने लगता है और भी ज़्यादा होड़ हुल्ला करने लगते हैं, और तब जाके धीरे धीरे क्या है, ये जो उन्माद था ये शांत होता है। तो देखा आपने कि जो व्यक्ति पहले से ही अशांत है उसको शांत करने के लिए और भी ज़्यादा अशांति उन्होंने फैलाई। तो कुछ ना कुछ इसी प्रकार से विरेचन का जो सिद्धांत है वो संबंधित है, जो आगे आपको और अच्छे से क्लियर होगा। पर यहाँ पर एक बात जो ध्यान रखने वाली है वो ये है कि इस जो विरेचन का सिद्धांत मैं आपको बता रहा हूँ, इसका जो संबंध है ये ना धार्मिक से है और ना ही नैतिकता से है। इसका जो संबंध है वो भावात्मकता से है, यानी कि फीलिंग से, भावनाओं से जो मैंने आपको ऊपर बताई, और कलात्मकता से है। कलात्मकता के अंदर एक तरीके से जो नाटक को हम प्रस्तुत करते हैं किस तरीके से करते हैं, जो मैंने आपको बताया था त्रासदी वाले में, वो जो पूरी जो प्रक्रिया बताई थी किस तरीके से नाटक लिखा जाता है, उसे कलात्मकता के अंदर आप लोग जोड़ेंगे। तो विरेचन जो है भावनात्मकता और कलात्मकता से संबंधित है, ना कि धार्मिक और नैतिकता से। तो यहाँ पर आपको याद होगा कि जब मैं आपको प्लेटो के बारे में बता रहा था कि प्लेटो ने नाटक के बारे में, वो कला के बारे में क्या सोचते थे, तो कला के बारे में वो कहते थे कि कला में केवल जो हम दुखांत चरित्र जो हम चीज़ें दिखाते हैं, यानी कि ऐसी घटनाओं को उसमें दिखाना जिसे देख करके लोगों के मन में करुणा, भय और इसी प्रकार के जो विकार होते हैं जिसे अच्छा नहीं माना जाता, नैतिक नहीं माना जाता, उन दृश्यों को दिखाना नाटक में वो गलत मानते थे, क्योंकि उनकी, उन्हें दिखाने से क्या है, और लोगों के मन में एक तरीके से उनका जो पौरुष था उसको हताश मिलती थी, वो लोग दुखी हो जाते थे, निराश हो जाते थे। तो एक तरीके से वो नेगेटिविटी फैलाती थी दुखात्मक दृश्यों को दिखाने से।
परंतु
अरस्तु जो है ठीक इससे विपरीत बात करते हैं कि वो कहते हैं कि इन भावों को दिखाना आवश्यक है। और वो आवश्यक किस लिए है? वो कहते हैं कि किसी भी भाव को बहुत ज़्यादा तवज्जो देना यानी अतिरिक्त भावों का, अरस्तु कहते हैं कि प्लेटो क्या है, भावनाओं को, किसी एक फीलिंग को बहुत ज़्यादा महत्व दे रहे हैं, जो कि जैसे पॉजिटिव फीलिंग को वो दिखाते हैं और नेगेटिव को बहिष्कार करते हैं। तो इस प्रकार से वो जो भावों को बहुत ज़्यादा महत्व दे रहे हैं, एक जैसे भावों को, पॉजिटिव भावों को, वो सही नहीं है। उससे क्या है, मन, बुद्धि और आत्मा, इन तीनों के अंदर, इन तीनों में आपसी क्या है, सामंजस्य नहीं बैठता, इनके अंदर एक विकार उत्पन्न करता है। तो इसीलिए अरस्तु कहते हैं कि भावनाओं को हम दमित नहीं करना चाहिए, उसको अगर हम उसका दमित करते हैं भावनाओं का, तो वो हमारे लिए अहितकर साबित होती है। जबकि प्लेटो को लग रहा था कि वो क्या है, हमारे हितकर हैं। जबकि भावनाओं को दबाना और एक ही भावनाओं को बहुत ज़्यादा वो देना कि बढ़ावा देना, ये ज़्यादा शरीर में असंतुलन और दोष उत्पन्न कर सकता है बजाय इस दूसरे वाले के। तो इसलिए अरस्तु कहते हैं कि हमें उन भावनाओं को दमित नहीं करना चाहिए जो दमित है। ये साहित्य के अंदर बात कर रहे हैं, वो याद रखना कि साहित्य में उन भावनाओं को भी दिखाने की वो बात कर रहे हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह की भावनाओं को दमित ना करके हमें क्या है, हमें संतुलन बनाना चाहिए उसमें। तो उन दोनों भावों को उसी हिसाब से, संतुलन के हिसाब से दिखाना चाहिए, ऐसा अरस्तु कहते हैं।
अरस्तु
कहते हैं कि जो दुखांत है ये भावनाओं को उद्रेक तो करता है, जिसे नेगेटिव भावना प्लेटो कह रहे थे, वो सही बात है। वो लोगों को देखने से उसके अंदर वो जो भावना होती है नेगेटिविटी वाली, जिसे देख करके उनके मन में भय की भावना उत्पन्न होती है या इसी अन्य प्रकार के और भी मानसिक विकार वो उत्पन्न तो होते हैं, ये बात अरस्तु भी मानते हैं। परंतु ये उत्पन्न होने के बाद उसका जो परिणाम निकलता है, वो जो सामंजस्य बैठता है कलात्मकता के द्वारा, उससे व्यक्ति के अंदर एक तरीके की आनंद की अनुभूति होती है। ये जो दुखांत कृत्रिम कृत्रिम रूप से दिखाया, यानी बनावटी रूप से जो दिखाया जाता है नाटक के अंदर कि वो जो पात्र है वो दुखी है। हम कोई भी मूवी देखते हैं या कोई भी नाटक देखते हैं तो उसके अंदर व्यक्ति क्या है, सचमुच में तो दुखी नहीं होता, वो एक्टिंग ही तो कर रहा होता है। तो उसी एक्टिंग को देख करके क्या है, हमारे मन में करुणा और भय, इस प्रकार की जो भाव है उत्पन्न वो लोग करते हैं।
और जब हम वो करुणा का भाव वहाँ पर देखते हैं तो हमारे मन के अंदर जो करुणा का भाव और जो दुख का भाव होता है या अन्य प्रकार की जो ये मानसिक दुर्बलताएं होती हैं उससे हमें छुटकारा मिलता है।
अन्य प्रकार।
उसे बाहर देख करके जो हमारे मन में दबी पड़ा था वो भी बाहर क्या है निकल जाता है और हमारे मन में एक तरीके से आनंद का भाव जागृत हो जाता है। तो ये जो मैंने आपको व्याख्या करी, इस व्याख्या को कहते हैं होम्योपैथी व्याख्या। इसके अंदर सम शम को शमन करता है। तो आपने देखा कि वहां पर एक दुख नहीं दूसरे दुख को दूर किया, इसलिए सम सम को शमन करता है, ये होम्योपैथी व्याख्या है। तो इन अगर शॉर्ट में बताऊं तो अरस्तु इसी चीज़ों को बताते हैं कि दुखांत हम नाटकों में जब दिखाते हैं तो लोग क्या है उसे देख करके उनके अंदर का जो दुख होता है वो क्या है बाहर आ जाता है, उसका विरेचन हो जाता है, व्यक्ति क्या है एक तरीके से स्वस्थ हो जाता है। ये थी अरस्तु की व्याख्या। अब इसी चीज़ को बूचर जो है अपनी तरफ से व्याख्या करते हैं, जो कि क्या है उनका इस विरेचन को जिस तरीके से बूचर समझते हैं, देखते हैं।